दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों का यहाँ पे ड्रीम होगा टाटा जैसी कंपनी में काम करने का। तो टाटा स्टील की तरफ से यहाँ पे रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट हो चुका है इंजीनियर ट्रेनिंग के लिए। और यहाँ पे खास बात यह है कि यहाँ पे जो सैलरी रहती है आपकी वो काफ़ी अच्छी रहती है। और जो बेस्ट बात यहाँ पे टाटा की है कि यहाँ पे आपको जो ट्रेनिंग पीरियड रहता है वहाँ पे भी आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छी यहाँ पे सैलरी मिल जाती है। तो वीडियो में हम पूरी डिटेल में देखेंगे कि कौन-कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, कैसे आपको अप्लाई करना है, तो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है आपने। और लास्ट में हम देखेंगे कि एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिल करना है। ओके, एंड अगर आपने अभी तक इन दोनों जॉब्स के लिए अप्लाई नहीं किया है तो जल्दी से जाओ यार, अप्लाई कर लो, लिंक अभी भी ओपन है, तो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी अप्लाई कर लेना। सो बिना टाइम वेस्ट करे करते हैं आज की जॉब डेट शुरू। तो टाटा स्टील की तरफ से यहाँ पे रिक्रूटमेंट निकली हुई है इंजीनियरिंग ट्रेनिंग के लिए, यानी कि पहले आप एज ए इंजीनियर ट्रेनिंग यहाँ पे वर्क करोगे। तो जैसे जैसे अगर आपने यहाँ पे अच्छा परफॉर्म किया देन आपको यहाँ पे विद इन वन ईयर यहाँ पे आपको जो है प्रोजेक्ट असाइन हो जाएगा और आप यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे रोल असाइन हो जाएगा। उसके बाद जो सीटीसी की बात करते हैं, तो सीटीसी आपका काफ़ी अच्छा यहाँ पे रहने वाला है, सेवन एल पी यहाँ पे आपको मिलने वाला है सीटीसी। उसके अलावा ट्रेनिंग पीरियड में जो आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी वो मिलेगी थर्टी थाउजेंड, ठीक है, तो थर्टी थाउजेंड आपको यहाँ पे मिलने वाली है। उसके अलावा यहाँ पे आपको अदर बेनिफिट्स भी मिल जाते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे हेल्थ कवरेज यहाँ पे मिल जाता है अप टू 2.5 लाख का। ओके, सो काफ़ी अच्छे बेनिफिट्स प्लस अपॉर्चुनिटी यहाँ पे टाटा की तरफ से है। और बात करते हैं बैचेस की, तो यहाँ पे तो 2020, 2021, 2022, 2023 और 2024 यहाँ पे पास आउट बैच यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं। बात करते हैं जॉब लोकेशन, तो जॉब लोकेशन यहाँ पे अक्रॉस इंडिया यहाँ पे आपका रहने वाला है। और जो लास्ट डेट यहाँ पे रहने वाली है आपकी वो है फोर्थ सितंबर 2024। ओके, सो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आपको यहाँ पे अप्लाई कर लेना है। अब देखते हैं कि कौन-कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, क्या परसेंटेज क्राइटेरिया यहाँ पे रहने वाला है। सो लेट्स सी. तो यहाँ पे बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो यहाँ पे बी, बी टेक और बी एस सी इंजीनियरिंग वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे अगर आपने एम ई या एम टेक किया हुआ है, यानी मास्टर डिग्री परस्यू करी हुई है इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी पे, और एम एस सी किया हुआ है, तो आप लोग यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं। लेकिन जो ब्रांचेस यहाँ पे एलिजिबल रहेंगी वो हम देख लेते हैं। आप electrical, electronics, instrumentation, power electronics यहाँ पे एलिजिबल रहने वाला है। अब इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन यहाँ पे एलिजिबल रहेगा, ठीक है। सो यहाँ पे आपके सारे सब ब्रांचेस यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन हो गया, टेली कम्युनिकेशन हो गया। ओके, सो जितने भी यहाँ पे इससे रिलेटेड जितने भी सब ब्रांचेस रहेंगे वो भी यहाँ पे एलिजिबल रहने वाला है। उसके बाद यहाँ पे मैकेनिकल वाले एलिजिबल है, मेटलर्जी वाले एलिजिबल रहने वाले हैं, mineral, mining, production engineering, industrial engineering और यहाँ पे मेकाट्रॉनिक्स वाले। ओके, तो यहाँ पे ये सारे यहाँ पे स्ट्रीम्स यहाँ पे इजीली अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा जो एमटेक वाले हैं, एमटेक अगर आपने जियोलॉजी से की है, ज्योग्राफी से की है, रिमोट सेंसिंग से की है या जियो इन्फॉर्मेटिक्स से की हुई है, तो आप लोग यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं। हम बात कर लेते हैं ट्रेनिंग प्रोग्राम की, तो यहाँ पे जो ट्रेनिंग प्रोग्राम रहेगा वो ड्यूरेशन रहेगा वन ईयर का। ओके, सो जैसे आपके यहाँ पे ट्रेनिंग कंप्लीट होगी, अगर आपने यहाँ पे सक्सेसफुली यहाँ पे ट्रेनिंग कंप्लीट करी, देन आप यहाँ पे फुल टाइम एम्प्लॉय हो जाओगे और जो आपका सीटीसी यहाँ पे रहेगा वो रहेगा सेवन एल पी ए। तब तक जो ट्रेनिंग पीरियड रहेगा तब तक आपके यहाँ पे जो सैलरी आपको मिलते रहेगी वो रहेगी thirty thousand per month. Okay, so जैसे आपने यहाँ पे ट्रेनिंग कंप्लीट करी, जो आपको यहाँ पे पोस्ट मिलेगी वो रहेगी आपका असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट आपको यहाँ पे असाइन की जाएगी।
अब बात कर लेते हैं मिनिमम क्वालिफिकेशन। तो यहाँ पे डिप्लोमा वाले भी यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे, लेकिन अगर डिप्लोमा आपने किया हुआ है और देन आप यहाँ पे बी बी टेक यहाँ पे आपने परस्यू किया है तभी आप लोग यहाँ पे एलिजिबल रहोगे, वरना आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं रहोगे, ठीक है। डिप्लोमा वालों के लिए बी बी टेक करना नेसेसरी है और जो बी बी टेक ऑलरेडी कर रहे हैं या कर चुके हैं तो वो लोग तो यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है। बैच मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बताया 2020 से 2024 के जितने भी पास आउट बैचेस हैं सब लोग यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। उसके अलावा यहाँ पे आपका जो मिनिमम यहाँ पे जो सीजीपी यहाँ पे रखा गया हुआ है 6.5, ये तो, तो यहाँ पे 6.5 से अगर अबव आपके यहाँ पे सीजीपी है तो आप लोग यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं। Same goes for the percentage, अगर आपके कॉलेज या यूनिवर्सिटी में परसेंटेज क्राइटेरिया है तो 65% से ऊपर आपकी यहाँ पे परसेंटेज होनी चाहिए, तभी लोग आप यहाँ पे एलिजिबल रहोगे। एंड यहाँ पे थोड़ा बहुत जो कैटेगरी वाइज है उनको भी थोड़ा बहुत यहाँ पे कंसेशन मिला हुआ है, यानी कि रिजर्वेशन मिला हुआ है, जैसे कि ट्रांसजेंडर, पीडब्ल्यूडी और एससी एसटी वालों के लिए यहाँ पे सिक्स सीजीपी यहाँ पे मिनिमम क्राइटेरिया रखा गया है। अगर आपके सिक्स सीजीपी है तो आप लोग यहाँ पे एलिजिबल रहोगे। एंड यहाँ पे स्पेशल प्रेफरेंस दिया जाएगा जिनके पास जो है झारखंड और उड़ीसा का डोमिसाइल है, ठीक है। अगर आपके पास झारखंड या उड़ीसा का डोमिसाइल है या आप वहाँ से बिलोंग करते हैं तो आप लोग के लिए यहाँ पे स्पेशल प्रेफरेंस दिया जाएगा, यानी कि आप लोग को यहाँ पे ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी as compare to other candidates. कोई भी यहाँ पे अप्लाई कर सकता है, बट ये है कि यहाँ पे जो प्रेफरेंस दी जाएगी वो झारखंड और उड़ीसा वालों को ज़्यादा दी जाएगी। बात करते हैं एज लिमिट, तो एज लिमिट मिनिमम जो होनी चाहिए वो एटीन ईयर और मैक्सिमम जो होनी चाहिए वो थर्टी ईयर से आपके जो है एज लिमिट होनी चाहिए। ओके, एंड यहाँ पे पीडब्ल्यूडी वाले भी यहाँ पे इजीली अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि डिसेबिलिटी वाले जो भी हैं कैंडिडेट्स वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो यही खास बात है टाटा की। तो टाटा में जो है कोई भी कैंडिडेट इजीली अप्लाई कर सकता है और काफ़ी अच्छा यहाँ पे सैलरी भी आपको टाटा प्रोवाइड करते हैं। तो लास्ट डेट ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बता दी है, फोर्थ सितंबर है, तो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी अप्लाई कर लेना। और जो यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है वो है आपका यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट यहाँ पे आपका रहेगा, ठीक है। जो भी डोमेन से आप बिलोंग करते हैं, यानी जिस भी स्ट्रीम से आप बिलोंग करते हैं उसमें आपका यहाँ पे जो है टेस्ट रहेगा, followed by the behavioural assessment, ठीक है। तो सारे यहाँ पे टेस्ट रहने वाला है। उसके बाद आपको यहाँ पे इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और जो टेस्ट होगा वो ऑनलाइन रहेगा। जो इंटरव्यू होगा वो आपका या तो इन पर्सन होगा या वर्चुअल होगा, वो डिपेंड करेगा कंपनी पे, ठीक है। अगर उनके पास जो है नंबर ऑफ कैंडिडेट्स थोड़े कम है तो they may be call for the offline. उसके अलावा यहाँ पे ऑनलाइन भी यहाँ पे जो है इंटरव्यू करा सकते हैं। तो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे ऑनलाइन ही रहेगा, लेकिन जो यहाँ पे टेस्ट रहेगा वो कंप्लीटली ऑनलाइन रहेगा, ठीक है। और अगर आपको यहाँ पे टेस्ट मेल वगैरह आता है तो कमेंट करके जरूर बताना है ताकि औरों की भी हेल्प हो सके। उसके अलावा अगर आपको कोई क्वेश्चन है या कोई क्वेरीज है तो आप यहाँ पे डायरेक्टली इन्होंने मेल आईडी भी दिया गया है, तो यहाँ पे आप डायरेक्टली उनको कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो, career at the rate Tata steel dot com. Okay, so काफ़ी अच्छी यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है, तो जरूर अप्लाई करना। अप्लाई लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग इजीली अप्लाई कर सकते हो। ओके, सो जैसे आप लिंक पे क्लिक करोगे you will be directed to our website जो है job4freshers dot co dot in. यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी, तो आप इसको रीड आउट कर लेना। And here when scroll down यहाँ पे आपको दिख जाएगा how to apply for Tata Steel, ठीक है।
तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा apply link, just click on click here to apply to apply for this position. उसके अलावा you guys can also join our Telegram group and WhatsApp group, वहाँ पे हम आप लोगों के लिए बहुत सारी यहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज लेके आते रहते हैं, तो जरूर ज्वाइन करना। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वेबसाइट पे भी मिल जाएगा। सो लेट्स सी कैसे आपको यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है वो मैं बता देता हूँ। बहुत सिंपल प्रोसेस है। यहाँ पे आपको क्लिक here to apply कर लेना है, तो आप यहाँ पे डायरेक्ट हो जाओगे डायरेक्टली जो है ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे। अब यहाँ से आप ईजिली जो है पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। जो मैंने आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाया था ना, वो पीडीएफ आप से डाउनलोड कर सकते हो। ऑलरेडी मैंने सारा डिटेल्स तो आपको बता दिया, तो आपको यहाँ पे जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन आप चाहते हो कि हम एक बार देख लूँ, रेफरेंस कर लूँ, तो आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके अलावा आपको क्या करना है, अप्लाई नाउ पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे अप्लाई नाउ पे क्लिक करोगे आपके सामने जो है एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म बहुत ही केयरफुली भरना है, ठीक है। कोई भी मिस्टेक नहीं करनी, क्योंकि एक बार अगर आपने कोई भी मिस्टेक कर दी तो आपका जो है यहाँ पे डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। तो मेक श्योर, तो जब भी आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल करो तो केयरफुली करो। उसके अलावा यहाँ पे लास्ट में जब आप सबमिट करने से पहले एक बार रीचेक जरूर करना है, ठीक है। तो एक बार हम देख लेते हैं कि क्या क्या ऐसा फिल करना है आपको। रिक्रूटमेंट टाइप में आपको यहाँ पे कर लेना है, ठीक है। जनरल पे आपको करना है। उसके बाद है कैंडिडेट टाइप, ठीक है, जनरल आपको यहाँ लिख लेना। आधार कार्ड आपको यहाँ पे चाहिए होगा, ठीक है। वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पे आजकल जो आधार कार्ड मांगा जाता है। उसके बाद है पर्सनल डिटेल्स में आपको यहाँ पे नेम लिख लेना है, मिडिल नेम लिख लेना है, लास्ट नेम, यहाँ पे जेंडर आपको फिल कर लेना है, कैटेगरी तो जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। उसके बाद यहाँ पे डोमिसाइल स्टेट, यानी कि जो भी आपका स्टेट है यहाँ पे से आप सिलेक्ट कर लेना। उस नेक्स्ट है आपका विजुअल आइडेंटिफिकेशन मार्क, यानी कि ऐसा मार्क जो दिख रहा हो, ठीक है, जैसे कि आपका मोल हो गया, कुछ कट हो गए, ठीक है, तो वो चीज़ आप यहाँ पे लिख सकते हो। जैसे कि अगर आपके हैंड में मोल है तो वो लिख सकते हो कि mole on hand, right hand या लेफ्ट हैंड, जिस भी हैंड में, या कट ऑन राइट हैंड या लेफ्ट हैंड, ठीक है, तो ऐसे आप यहाँ पे लिख सकते हो। उसके बाद है पर्सनल विद डिसेबिलिटी, तो यहाँ पे से यस और नो सेलेक्ट कर लेना। अगर आपके पास ऐसा कुछ है तो यहाँ पे यस सेलेक्ट लेना, वरना आप लोग जो नॉर्मल है वो नो सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। कैंडिडेट डेट ऑफ बर्थ, तो डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे फिल करनी होगी। ऑलरेडी यहाँ पे जो आप भी आधार कार्ड में आपने लिखी हुई है वो डायरेक्टली ऑटोमेटिक फिल हो जाएगी। उसके बाद है आपका यहाँ पे मेल आईडी, तो मेल आईडी पे आपको यहाँ पे मेल आईडी फिल कर लेनी है। उसके बाद आपको वेरीफाई भी करना होगा मेल आईडी, मोबाइल नंबर यहाँ पे वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद है एड्रेस और कम्युनिकेशन, तो यहाँ पे एड्रेस आपको फिल करना होगा, परमानेंट एड्रेस आपको फिल करना होगा। अब यहाँ पे आ जाता है एकेडमिक क्वालिफिकेशन, तो यहाँ पे टेंथ के यहाँ पे परसेंटेज लिखने होंगे, ट्वेल्थ के परसेंटेज लिखने होंगे, ईयर ऑफ पासिंग लिखना है यहाँ पे। जैसे आप अपना रिज्यूम बनाते हो द सेम वे यहाँ पे आपको यहाँ पे सारा चीज फिल करना है। उसके बाद है टेक्निकल क्वालिफिकेशन, यानी कि बी बी टेक वाले जो भी हैं तो यहाँ पे से आप सिलेक्ट कर लेना अगर आपने बी बी टेक किया है या एम टेक किया है या एम एस सी किया है। और वहाँ पे जिस भी पोजीशन के लिए आप अप्लाई कर रहे हो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। अगर आप बी बी टेक वाले हो तो जो जो पोजीशन के लिए यहाँ पे अवेलेबल है उसमें आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। अब बात करते हैं यहाँ पे एग्जामिनेशन पास, तो ठीक है, यहाँ पे से आप सिलेक्ट कर लेना अगर आपने बी बी टेक किया है तो। इंस्टीट्यूट नेम जो भी आपका कॉलेज का नेम है, बोर्ड यूनिवर्सिटी जो भी यूनिवर्सिटी का नेम है, ब्रांच जिस भी ब्रांच से करी हुई है, ईयर ऑफ पासिंग यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना, परसेंटेज अगर परसेंटेज सिस्टम है तो परसेंटेज, वरना सीजीपी यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद है आपका detail of work experience starting from the, ठीक है, अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है तो शेयर कर देना, वरना छोड़ देना, कोई मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद है अपलोड रेज्यूम, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है। एंड मेक श्योर यहाँ पे पीडीएफ फॉर्मेट में ही आप अपना रेज्यूम जो है अपलोड करो और जो साइज है वो 200 केबी से ऊपर नहीं होना चाहिए। ओके, सो यहाँ पे आपको अपना रेज्यूम जो है पीडीएफ फॉर्मेट में ही यहाँ पे अपलोड करना है। उसके अलावा रेज्यूम को आपने यहाँ पे अपडेट करके यहाँ पे अपलोड करना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि भाई कोई भी रेज्यूम उठा के यहाँ पे डायरेक्टली अपलोड कर लिया।
चांस आपको यहाँ पे मिल सकता है, काफ़ी अच्छी यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है। तो इस अपॉर्चुनिटी को बिल्कुल भी यहाँ पे जो है मिस नहीं करना है, ठीक है। तो अपना रिज्यूम अपडेट कर लेना, थोड़ी चीज़ स्किल सेट कर लेना जो भी यहाँ पे रिक्वायरमेंट रहेगी। उसके अलावा अगर आपको कोई हेल्प चाहिए या पता नहीं है कि भाई रिज्यूम कैसे बनाना है, क्या क्या ऐड करना है, क्या ऐड नहीं करना है, तो यार डायरेक्टली मुझसे कनेक्ट कर सकते हो आप लोग। वहाँ पे हम लर्न करते हैं कि भाई आपने कैसे रिज्यूम बनाना है, क्या ऐड करना है, क्या ऐड नहीं करना है। Okay, so one to one वहाँ पे क्लास रहती है, तो वहाँ पे डायरेक्टली आप लोग इजीली यहाँ पे क्वेश्चंस भी पूछ सकते हो। ओके, सो रजिस्ट्रेशन का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग इजीली रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। रिज्यूम अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, अब देखो यहाँ पे प्रेफरेंस फॉर इंटरव्यू सेंटर, ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी यहाँ पे सेंटर्स हैं वो सिलेक्ट कर सकते हो। दिल्ली भी यहाँ पे सेंटर है, तो जो भी आपका नियरेस्ट लोकेशन है वो सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद टिक कर लेना यहाँ पे। उसके बाद आपका यहाँ पे सारा पॉलिसी है उसको यहाँ पे टिक कर लेना और सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक करके सबमिट कर लेना। ओके, सो काफ़ी सिंपल सा यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म है, एक बार रिव्यू जरूर करना है एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने से पहले, क्योंकि भाई छोटी सी भी मिस्टेक से यहाँ पे डिस्क्वालीफाई हो सकता है आप लोगों का, ठीक है। तो जरूर एक बार रीचेक जरूर कर लेना। उसके अलावा अगर कोई भी डाउट हो या कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करके जरूर बताना। ओके, एंड इन दोनों जॉब्स में अप्लाई कर लेना जितना जल्दी हो सके। सारे लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे। इसी वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर सकते हो और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। And I will see in the next video. Till then take care, stay safe and keep applying for the job. All the best, bye bye.